फुले हुए पुआ और पतला पुआ किस तरीके से बनाते हैं आपको इस वीडियो में मिल जाएगा इसलिए इस वीडियो को आप एंड तक देखिएगा अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को जादा से जादा शेयर करें लाइक करें और न्यू वीडियो दे बारिक वाला सूजी डालेंगे अगर आपके पास मोटी वाली सूजी है तो इसे एक बार मिक्सी में चला लें अब इसमें एक पिंच इतना खाने बाला सोड़ा डाल देंगे एक चम्मच सोफ या फिर सोफ पॉडर डाल सकते हैं या मनपासन ड्राइप रोट इसमें एक कटोरी चीनी डाल देंगे चीनी और हम बाद में यूज करेंगे दो कटोरी मैदा और एक कटोरी शोजी लिया है तो इसमें लगवा नौ से दस कटोरी हम दोध या फिर पानी डालेंगे इसे आप पानी से भी बना सकते हो मैं यहाँ पर दोध यूज कर दीओ इससे पुआ बहुत ही शॉप्ट बनता है और खाने में टेश्ट लगता है अब इसे लगवा दो से तीन मिनार तक अच्छे से फेट लेंगे आप देख सकते हो थोड़ा सा थिक है तो इसमें एक कटोरी दूध और डाल देंगे तो यह लगवा आठ से दस कटोरी दूध लग गया था और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे तो कंसिस्टन्स आप एक कटोरी चीनी डाला है एक कटोरी पानी डाल दिया है अब इसे चास्नी बनाएंगे तो लो डू मेडियम फेड़ें पे चीनी को घुल ने देते हैं साथ में इसमें फूर्ड कलर डाल देंगे इससे बहुत यह अच्छा कलर आता है अगर आपको पसंद नहीं है तो आप इसकीप कर सकते हैं आप इस चीनी को घुलने देंगे और इसका चासनी तयार कर लेंगे चासनी हमें एक या दो तार का नहीं चाहिए बस जैसे सहद होता है उसी तरीके का चासनी चाहिए बस एक बार चेक कर लेंगे तो यह देखिए बस चिप चिपास हो गया है तो चासनी हम साइड में रखते हैं पुवा तरने के लिए यहां पर हमने एक करहाई में रिफाइंट ओयल लिया है आप चाहते से गी में भी बना सकते हैं पुवा तरने के लिए ओयल को अच्छे से गरम होने के लिए रख देंगे और विस वेटर को हम एक बार मिक्स कर लेंगे लगभा तो जब तक हमारा ओइल गरम हो रहा है अच्छे से ओइल को गरम करेंगे इसके बाद फ्लेम को मेडियम कर लेंगे तभी पुआ हमारा अच्छे से फूल जाएगा तो एक बार चेक कर लेते हैं तेल हमारा अच्छे से गरम है और वेटर को जैसे ही डाला आप देख सकते हो पुआ नहीं फूलेगा तो पुआ किस तरीके से डालते हैं करहाई में ये भी आपको आना चाहिए अगर आपको डालने का तरीका पता नहीं होगा तो आपके पुआ इसी तरीके से बनेगा फूलेगा नहीं तो चलिए किस तरीके से पुआ को डालते हैं वो भी मैं आपको दिखाती हूँ, तो इसे निकाल लेते हैं, फिर से ओयल को अच्छे से गरम होने देंगे, इसके बाद फ्लेम को मेडियम कर लेंगे, अब इसमें एक ही जगा पुवा का वेटर डालेंगे, अब आप देखना कितना अच्छे से ये पुवा फूल जाएगा, आप चाहे तो एक से हुए पुवा होगा, उसकी सेफ तोरी बिगड़ जाएगी, तो यहां पर हम होली में ज्यादा कॉंटिटी में बनाते हैं, तो इसलिए थोड़ी से इस तरीके का करही होना चाहिए, ताकि एक साथ में तीन से चार पुवा आ सके, एक बार पुवा को डिफ राई करने में आपको 5-7 मिनट लग जाएगा, और इसे low to medium flame पे dark golden होने तक पकने देंगे, यह पुवा पतला भी है, और फुला हुआ भी बना है, तो यह अंदर तक भी पक जाता है, मेदा थोरा लेट पकता है, तो इसलिए 5-7 मिनट तक लग जाएगा पुवा को डिफ राई करने में, तो आप देख सकते हो, पुवा हमारा deep fry हो गया है, तो इसी तरीके से हम सारे पुवा को fry कर लेंगे, बस हमें पुवा को डालते टाइम बस धिहान डखना है, और जब भी हम पुवा का वेटर घोल के रखेंगे, तो आप 10-12 घंटा या फिर 15 घंटा के लिए भी रख सकते ह तो अगर जल्दी बाजी है, तो दो घंटे में भी आप पुवा बना सकते हैं, तो इसी तरीके से फुला हुआ बनेगा, इस पुवा को हम लोग होली पे बना के खाते हैं, आप चाहे तो किसी भी दीनी से बना के खा सकते हैं, अब क्या करेंगे, सारे पुवा हमने deep fry कर लि एक बार चास्नी को गरम कर लेंगे, क्योंकि चास्नी हमें गुन गुना चाहिए, तो मैं यहां पे निम्बू डालना भूल गई थी, तो आप जब भी चास्नी बनाते हैं, तो उसी टाइम निम्बू का रश डाल दे, इससे क्या होगा कि चास्नी जमेगी नहीं, और इसे ग सब भी चानी के बढ़ाना, इसे बहुत जादा मीठा हो जाता है अगर इस से इस बहुत जादा मीठा है तो इसको घुटी मीठा रहने दे, और अछे तरीके से ग़्या मेठा हो जाएगा अब इस, पे मैंने ड्राइ फ्रूट ए और दीया है, यह पुआ बहुत प्ज़ Sug gets an है आपको ये वीडियो कैसी लगी पसंद आए तो लाइक और जाद से जादा शेर जरूर करें और कमेंट में बताएं आपको वीडियो कैसी लगी और आपने जो पुवा बनाया थे आपके कैसी बने थी तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में थेंक्यू सो मच क्या है खब्सकत करें कर 추 ते चाह मेंचियो आपके कैसी बनाया खर जादा है कि कर को दो बताद से जाम की वीडियो करा प dabeiएंक्सरां तेपोल धनाया वीडियो कर एं कर फा मेंद कन तर जात्यां का दर का देंक्टको येंस्लियोणully्ख खichtig